थाना चेतर के अंतरगत ग्राम नगला सामवरिया के जंगलों की वीकेंड लॉकडाउन का फायदा उठा कर नकली शराप की फैक्टरी संचालित हो रही थी मुकबीर खास की सूचना पर थाना पुलिस ने घेराबंदी कर मक्के के खेट में अवैद रूप से संचालित शराप की फैक्टरी का भंडा फोर किया है मौके से पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफतार किया है जबकि तीन आरोपी पुलिस को चक्मा दे कर भागने में सफल रहे वीकेंड लॉकडाउन में शराप की तसकरी करने वाले माफियों के होसले लगतार बुलंद हो रही है शराप माफिया ज्यादा दाम कमाने के एवज में दूसरे राज्यों से शराप लाकर ताजनगरी में खपाने का काम कर रहे है ऐसा ही एक मामला बीते दिन थाना अच्छनेरा का सामने आया था जहां किरावली चोकी के अंदर के गाउन नगला सावरिया में मक्के के खेत में अवैदे रूप से शराप की फैक्टरी संचालित हो रही थी मुकबीर खास की सूच्रपर थाना पुलिस ने शराप फैक्टरी पर छापमार कारवाही की चापा मार कारवाही से शराब तसकरों में अफरत अफरी मज गई मौके से पुलिस ने दो आरोपियों को हिरासत में लिया है और उनसे नकली शराब बनाने के उपकरण भारी मातरा में बरामद हुए है जबकि तीन आरोपी पुलिस को चक्मा देकर भागने में सफल रहे थाना छेत्र अचनेरा के नगला सावरिया के जंगल से काफी भारी मातरा में शराब बरामद हुए है जो शराब बरामद ही है वो तक्रीबन तीन हैर से उपर नकली जो शराब है उसके पववे बरामद हुए है तक्रीबन साड़े आठ हैर के आसपास खाली बोतल बरामद हुए है 26ग ऑड़कन बरामद हुए हैं 4 बड़े drum बरामद हुए हैं इसके लावा 3 केमिकल से भड़े हुए drum बरामद हुए हैं जो color mix करके शराब में रंग दिया जाता है वो भी बरामद हुआ है इसके लावा QR code जो टीप होता है वो बरामद हुआ है और जो पैकिंग मशीन जिससे शराब की पैकिंग की जाती है वो भी बरामद होगा है जो अभ्युक्त गिरफतार हैं उनके नाम है प्रदीप और नेतरपाल दोनों अभ्दोवपुरा के रहने वाले हैं और इसके लावा तीन अभ्युक्त हैं जो मौके से फरार हो गए हैं उसमें से काना है नागेंद्र है और एक दूसरा नेतरपाल है तो कुल पांच लोग इसमें इन्वाल्व हैं दो की गिरफतारी हो गई तीन फरार हैं इनको भी सीगर गिरफतार कर लिया जाएगा इसमें मुकर्मा पंजिकत कर लिया गया है सुसंगर धराओं में और जो अभ्युक्त गिरफतार इनसे पूश्ताज की जाएगी है पूश्ताज के बार आगे की विदिक कारवई अमल में लाई जाएगी एसपी बैस्ट ने बताया कि मुकबीर खास की सूजना पर अभैद रूप से संचालित फैक्टरी का पुलिस ने भांडा फोड किया है जिनके पास से लगबग तीन हजार लीटर शराब देशी शराब के खाली पववे एवं धक्कन भारी मात्रा में बरामत किये हैं इलहाल पुलिस तीनों आरोपियों की गिरफतारी में जुट गई है प्राता हदर्पन नियूस के लिए मुकेश ठाकुड की रिपोर्ट